अब जो उन्होंने कहा है, उन्होंने अपने स्टेट इलेक्शंस को लेकर कहा है। जहाँ तक इंडिया गठबंधन है, इंडिया गठबंधन का सबसे पहला जो चैलेंज है ये आने वाले चुनाव को लेकर है जो लोकसभा में होने वाला है। कांग्रेस बहुत कॉन्फिडेंटली छत्तीसगढ़ में काम कर रही है, उनका काम दिख रहा है और वापस विजयी होकर आएगी। और बाकी सारे राज्यों में जहाँ जहाँ चुनाव हो रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से हारेगी। आप देखिए, जिस तरीके से Supreme Court ने ये कहा है कि उनके वर्डिक्ट का भी उल्लंघन हो रहा है। कहा गया था कि शॉर्टेस्ट टाइम में आपको ये निर्णय लेना है कि आ, इनका डिस्क्वालिफिकेशन कैसे होगा। आपने उस प्रक्रिया का भी आपने आ, मैं मानती हूँ उसको डिले करने की कोशिश की है, उनको बचाने का काम किया है। और आज जो Supreme Court से फटकार पड़ी है वो सही तरीके से मैं उम्मीद करती हूँ कि अब वहाँ के स्पीकर जो हैं वो अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। संविधान का संरक्षण करना स्पीकर की जिम्मेदारी होती है, उसको उसका धर्म निभाएंगे और साथ ही साथ प्रजातंत्र के जो मूल हैं उसको खोए बगैर ऐसे लोगों को डिस्क्वालीफाई करेंगे जिसको Supreme Court ने क्लियरली कहा था कि ना वो चीफ विप अपॉइंट कर सकते हैं, ना वो फ्लोर टेस्ट वैलिड था, ना जो गवर्नर ने कॉल लिया फ्लोर टेस्ट का वैलिड था। ये सब जानने के बावजूद भी अगर स्पीकर उनका बचाव करेंगे तो दिख रहा है कि स्पीकर अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रहे हैं, स्पीकर एक राजनैतिक पक्ष बनकर रह गए हैं।
एनसीपी की जो सांसद हैं सुप्रिया सुले जी, उन्होंने भी इसका तारीफ करी है, आप क्या कहेंगे?
मैं बस यही कहूँगी कि इस पार्लियामेंट में बहुत ऐतिहासिक निर्णय लिए गए, बहुत ऐसे निर्णय लिए गए जो देश के जनता के लिए हुआ हो। आप एंटी डाउरी एक्ट देख लीजिए, आप फूड सिक्योरिटी एक्ट देख लीजिए, आप मनरेगा देख लीजिए, आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट देख लीजिए जिसने महिलाओं की उसमें भागीदारी बढ़ाई हो। तो ऐतिहासिक निर्णय 2014 से पहले भी लिए गए। जो पॉक्सो को आप ले लीजिए, आप sexual harassment at work place ले लीजिए, ये सारे जो निर्णय है, वाइल्ड लाइफ एक्ट देख लीजिए, एनवायरनमेंट एक्ट देख लीजिए, ये सारे इस सत्तर साल के, पचहत्तर साल के कार्यकाल में हुआ है। सिर्फ अपने ही वाह वाह लूटना, ये मैं मानती हूँ गैर जिम्मेदाराना है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ये याद रखना चाहिए कि जो हमारा गौरवमय इतिहास है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी से शुरू हुआ था। और आज अगर हम वो सवाल पूछें कि क्या वो डेमोक्रेसी उतनी ही कायम है जितनी उस समय पे थी, तो वो कहीं ना कहीं उस पर आत्मचिंतन करेंगे।
बिल्कुल मैम, स्पिरिचुअल डेमोक्रेसी।
देखिए, अगर हम मदर ऑफ डेमोक्रेसी हैं, मुझे उसका कोई दो राय नहीं है। Indians by nature are democratic. एक इंक्लूसिव राज्य, एक इंक्लूसिव धर्म, एक साथ में सबको लेकर चलने वाला धर्म, वो दिखाता है कि हमारे देश में आप किसी भी तरीके का आप बदलाव लाने की अगर कोशिश करेंगे जो अप्रजातांत्रिक हो, तो जनता आपको सबक सिखाएगी। इमरजेंसी के काल में इंदिरा गांधी जी को सिखाया, इंदिरा गांधी जी ने उससे सबक सीखी और फिर से जनता के ही विश्वास से वापस सत्ता में लौटी। जो ये काम हो रहा है, प्रजातंत्र के मूलों से हमें दूर लिया जा रहा है, दूर हटाया जा रहा है, संवैधानिक तौर तरीके को ख़त्म किया जा रहा है, वो जनता देख रही है। जनता विरोधी जो काम चल रहा है, महंगाई को ले लीजिए, आप महिला सुरक्षा को ले लीजिए, आप अनएम्प्लॉयमेंट को ले लीजिए, आप किसानों की दिक्कतों को समझ लीजिए, वो सब आपको बताता है कि ये सरकार सिर्फ अपने लिए ही काम कर रही है, ना कि जनता के लिए।